आज संत वाणी में संत सुन्दरदास का एक सवैया लेने जा रहे हैं। सुन्दरदास का जन्म पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ और सोलह सौ नवासी ईस्वी तक राजस्थान की धरती पर सुन्दरदास अपना गीत गाते रहे। कहते हैं सुन्दरदास, आप न देखत है अपनो मुख, आ दर्पण काट लगे अति थूला। मैं कौन हूँ? वास्तव में क्या है मेरी वास्तविकता? मेरा वजूद क्या है? ये आदमी स्वयं नहीं आंकता है, स्वयं मूल्यांकन नहीं करता है। दर्पण में जैसे हम चेहरा अपना देखते हैं, वैसे ही अपना मुख आदमी स्वयं न देखकर दर्पण में जैसे देखता है, अर्थात दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं उसे वह महत्वपूर्ण सोचता है। हम, मैं कौन हूँ, मुझसे बेहतर कौन जान सकता है, लेकिन दूसरे हमारा मूल्यांकन किस तरह करते हैं, दूसरे का मेरे प्रति नज़रिया क्या है, इस ऊहापोह में हम जीते हैं। उसी का मजाक उड़ा रहे हैं कि आप न देखत है अपनो मुख, अपना मुख अपने तो देखते नहीं हो, दर्पण के सामने हो ले तो, लेकिन अगर दर्पण टेढ़ा हो गया तो, या दर्पण का लेंस कंकेव हो गया तो फिर पतला अपने को देखोगे, कन्वेक्स हो गया तो अपने को मोटा देखोगे। तो जैसा दर्पण अर्थात व्यक्ति जो सामने जो तुम्हारा मूल्यांकन कर रहा है, तो उसकी नज़र कैसी है, तो उसके अनुसार तो हमारा रूप बदल जाएगा, हमारा स्वरूप बदल जाएगा। उसी बात को कह रहे हैं। और इसे बहुत ही कहते हैं दर्पण काट लगो अति थूला, दर्पण टूट गया या कनकेव है कहीं, कन्वेक्स कहीं, उसके अनुसार हमारा रूप तो बदल जाएगा। इसलिए व्यक्ति के नज़रिए के अनुसार हमारा स्वरूप तो अलग-अलग प्रकट होगा। जिसके लिए यारी साहब कहते हैं आंधरे को हाथी हरी। ऐसे ही गोविंद के बारे में भी तरह-तरह का लोग अनुमान करते रहते हैं। जैसे कोई अंधा है और हाथी देखने गया तो जैसा वो अंग छुएगा उसको तो हाथी वैसा ही प्रतीत होगा। आंधरे को हाथी हरी, हाथ जाको जैसो आए। अब हाथ में सूंड आ गया तो फिर कोई और उसको नज़र आएगा, पैर आ गया तो केले का थंब जैसा लगेगा, कान आ गया तो सूप जैसा लगेगा। तो हाथी एक है लेकिन अपना अलग-अलग अनुमान है। जैसे अंधा अनुमान करने चला कि हाथी कैसा है, आंधरे को हाथी हरी, हाथ जाको जैसे आओ, बूझो जिन जैसो तिन तैसो ही बतायो है। ये जैसा वो समझता है अपने अधूरे ज्ञान से तो वैसा ही उसको बताता है।
टकाटोरी दिन रैन, और अंधा क्या करेगा, वो टटोल टटोल करके चलता है, रास्ता तो उसको सूझता नहीं है। तो हियहू के फूटे नैन, और जो अंतःकरण में जो आँख है, जो एक दृष्टि है, आत्मदृष्टि है, वो तो है नहीं। तो आंधरे को आरसी में कहाँ दर्शाओ, ऐसे दर्पण में कोई क्या देखेगा तो उसको क्या दिखाई देगा। अपना स्वरूप रूप आप माही देखे ना, इसलिए अपने स्वरूप को वो अपने भीतर तो देखता नहीं, स्वयं तो देखता नहीं। कहे यार ये आंधरी ने हाथी कैसे पायो है, तो फिर एक अंधा व्यक्ति हाथी को जज नहीं कर सकता, हाथी के स्वरूप का निर्णय नहीं कर सकता। ऐसे ही जो हम अपने स्वरूप को दूसरे के दर्पण में देख करके हम खुद ही भ्रमित हो जाते हैं। कहते हैं सुन्दरदास, ज्यों दृग देखत तय रही जाति। दृष्टि भ्रम के अनुसार वो स्वयं को देखता है, फिर जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि हो जाती है। जब नज़र ही नज़रें बदल गई तो नज़ारे बदल गए, सुबह हुई तो सितारे बदल गए। तो इस तरह से हमेशा दिग्भ्रमित होता है, जिसके लिए भीखा साहब कहते हैं, जानो एक नाम को भाई। अगर सही दृष्टि करनी है, सम्यक दृष्टि करनी है, नाम तत्व को जानना होगा, ओंकार तत्व को जानना होगा। जानो एक नाम को भाई, अवर का कौन लेखा है, और बाकी दुनिया भर की चीज़ें तुम जान लो, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। इसलिए गौतम Buddha कहा करते थे, उन हजार शब्दों को जानने की जगह उस एक शब्द को जान लो। उनका इशारा ओंकार की ओर है, जिसको जानने के बाद जानने को कुछ बाकी नहीं रहता। कहते हैं भिखा साहब, जानो एक नाम को भाई, अवर का कौन लेखा है, और दृष्टि यह भेद नहीं पाई। और एक बात है याद रखना, अंतःकरण के बारे में अपने मूल जो भीतर है हमारा, उसको क्या कहते हैं, ये आंखें नहीं जान सकती कि हमारा अंतःकरण कैसा है। तो कहाँ को ताही देखा है, उस अंतःकरण को, उस आत्म तत्व को किसने भला देखा है। गुरु जब भेद बतलाई, सोई जन आप पेखा है। जब गुरु एक दृष्टि देता है, जब गुरु रहस्य की बात बताता है, तब जाकर के कोई आत्मदर्शन कर पाता है। कहते हैं सुन्दरदास, भयो जब पुतरी पर फूला। कहते हैं कि अगर आंख पर फूला रोग हो जाए, जो फूला रोग कहते हैं, पटल रोग को कहते हैं, या कॉर्निया पर जो नेबुला हो जाता है, एक माड़ी छा जाती है जो आँख की पुतली पर, उसको फूला रोग कहते हैं। तो वो एक जम जाता है, जिसके चलते वहाँ पर ओपेक परत जम जाती है, इसलिए उसकी दृष्टि बिगड़ जाती है। कहते भयो जब ही पुतरी पर फूला, कहते ज्यों दृग देखत तय रही जाती, और भयो जब ही पुतरी पर फूला। इसलिए पुतली पर फूला रोग हो जाए तो फिर अब पूरी दृष्टि तो होती नहीं है। अब जैसा छन छन करके तुम देख पाते हो, बस वैसा ही नज़रिया तुम्हारे सामने आता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, धन सो घरी मुहूर्त दीना। कहते हैं कि वह घड़ी, वह मुहूर्त, वह दिन हमारे लिए धन्य है। कौन सी घड़ी? जब गृह आए हरि के जना। जब गोविंद का कोई जन, कोई साधु, कोई संत हमारे घर आता है, वो उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण शुभ घड़ी कुछ नहीं होती है। दर्शन देखत यह फल भया, संत का दर्शन करने मात्र से यह फल होता है। क्या होता है? नयना पटल दूर हो गया, आंखों पर जो पड़ा हुआ पर्दा है वह पर्दा दूर हो जाता है, वह भ्रम टूट जा हो टूट जाता है। और शब्द सुनत संसार सब छूटा, और संत का उपदेश सुन करके, संत का सत्संग करके क्या होता है, सारे संशय हमारे मिट जाते हैं। और श्रवण कपाट बजर था टूटा, और जब हम बहरे बने हुए हैं और वो सारा जो वज्र का किवाड़ है वो टूट जाता है। यहाँ शब्द से अर्थ दो है, एक संत का उपदेश है और दूसरा ओंकार है। संत का उपदेश सुनो, ओंकार का श्रवण करो तो हमारे सभी संशय मिट जाते हैं। कहते हैं Sundardas, छाई अज्ञान रहे अभियंतर, जान सके नहीं आत्म मूला। कहते हैं कि जो आत्मा का जो मूल तत्व है, जो नाद तत्व है, जो ओंकार तत्व है, जब तक उसे तुम नहीं जानते तब तक हमारे अंतर में अज्ञान फैला हुआ रहता है। इसके लिए धरनीदास कहते हैं, जौलो मन तत्व ही नहीं पकड़े। जब तक तुम तत्व को नहीं जानोगे, जब उस मुद्दे को नहीं जानोगे, कहते हैं ना यारी साहब कहते हैं कि तब तक लगी खोज चला जावे जब तक मुद्दा नहीं हाथ आवे, तब तक उसको खोजो जब तक मुद्दा हाथ में नहीं आता, ओंकार तत्व नहीं आता। उसी बात को कह रहे हैं धरनीदास की जौलों मन तत्व ही नहीं पकड़े, जब तक वो तत्व तुम्हारे पकड़ में नहीं आता, सज्ञान में नहीं आता वो ओंकार तत्व, तौलो कुमति की वार न टूटे, तब तक जो कुबुद्धि है, कुमति है, उसका किवाड़ नहीं टूटता है, अज्ञान का किवाड़ नहीं टूटता है। आ दया ना ही उगरे, भीतर संवेदना का जन्म नहीं होता है, भीतर अहिंसा भाव नहीं आता है, भीतर दया नहीं आती है। आ धरनी भवजल तत्व नावरी, और कहते हैं ये भवसागर को पार करना है, उसके लिए ये जो ओंकार तत्व है यही नाव है। और चढ़ी चढ़ी भक्त तरे, उस नाम के जहाज पर जो चढ़ता है वही भवसागर को पार करता है। कहते हैं Sundardas, छाई अज्ञान रहो अभियंतर, जान सके नहीं आत्म मूला। और इसलिए उस अज्ञानता के कारण जो नाद है, जो आत्मा का मूल तत्व है, उसे हम नहीं जान पाते हैं। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, आदि नाम निज मूल है। हमारी आत्मा का मूल क्या है? जो नाम तत्व है, सत्य नाम है, ओंकार है। और मंत्र सब डार, बाकी जितने भी मंत्र तुम सुनते हो उसी ओंकार की शाखाएँ हैं। और कह कबीर निज नाम बिन अब बूढ़ मुआ संसार। और सारा संसार ओंकार को जाने बिना ऐसे ही भवसागर में डूब रहा है। कहते हैं Sundardas, सुंदर यों उपजे मन के मल। और जब तक आत्मज्ञान है तब तक एक विभिन्न प्रकार के मल, विभिन्न प्रकार के विकार हमारी चेतना में छाए रहते हैं। क्या विकार हैं? काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, द्वेष, ये सब विकार छाए रहते हैं, जिसके कारण हमारा, हमें ज्ञान नहीं होता, ना अपना ज्ञान होता है, ना ब्रह्म का ज्ञान होता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, काम, क्रोध और विषय कल्पना और दुर्मति दूर बहावे, राग द्वेष पर निंदा तज के साहब सो लिवलावे। इसलिए अगर परमात्मा से प्रीति करनी है तो काम, क्रोध, ये विषय और कुमति, अब इनको अपनी चेतना से भाव, राग, द्वेष, पर निंदा। आदमी क्या है, राग में लगा है, द्वेष में लगा है, अब पर निंदा पर चर्चा में आदमी का बड़ा रस है। कबीर साहब कहते हैं ये पर निंदा से बचो और ध्यान देना, तुम्हारी चर्चाओं का अधिकतर विषय पर निंदा होता है। और साहब सो लौ लावे और गोविंद से प्रीति करो। कहते हैं Sundardas, सुंदर एवं उपजे मन के मल और ज्ञान बिना निज रूप ही मूला। कहते हैं ज्ञान बिना निज रूप ही भूला, और आत्मज्ञानता के कारण आदमी अपने मूल स्वरूप को जान नहीं पाता कि मैं कौन हूँ, मैं चिन्मय आत्मा हूँ, मैं बोध हूँ, ऐसा नहीं जान पाता। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, पंडित पढ़े गुनी पची मुए। कितने विद्वान हैं, धर्म ग्रंथ पढ़ते हैं, गीता, कुरान, वेद, उपनिषद पढ़ते रहते हैं, लेकिन पढ़ते पढ़ते खप जाते हैं, लेकिन उनको ज्ञान नहीं होता, क्योंकि पढ़ाई से कोई परमात्मा को, आत्मा को नहीं जान सकता। और गुरु बिन मिले न ज्ञान, जब जीवित गुरु मिलता है तब जाकर के ज्ञान का उदय होता है। और ज्ञान बिना नहीं मुक्ति है, सत्य शब्द परमान। और जब तक ज्ञान नहीं होता तब तक मोक्ष का द्वार नहीं खुलता है। और ज्ञान हुआ या नहीं, ये कैसे पता है कोई ज्ञानी है कि नहीं? सत्य शब्द परमान, ये जो सत्य नाम है, ओंकार तत्व है, वहीं से अनुभव ज्ञान की यात्रा शुरू होती है और वहीं से ज्ञान के सूर्य का उदय होता है। तो संत वाणी पर चर्चा को यहीं विराम देते हैं। नॉलेज।